अब हम अंतरा गर्भ निरोधक इंजेक्शन के बारे में विस्तार से जानेंगे। अंतरा का पूरा नाम मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन एसीटेट है। यह स्त्रियों के लिए सरल, सुरक्षित और तिमाही गर्भ निरोधक इंजेक्शन है। अंतरा में प्रोजेस्टिन हार्मोन होता है। इस विधि को शुरू करने से पहले प्रशिक्षित डॉक्टर द्वारा जांच कराना अत्यंत आवश्यक है। अंतरा लगवाने के तुरंत बाद से ही प्रभावी होता है और निर्धारित तिथि पर लगवाने से इसकी प्रभावशीलता बनी रहती है। यह एक अस्थायी विधि है। लंबे समय तक गर्भ से बचाव के लिए इसको हर तीन महीने पर लगवाना आवश्यक है। यह लाभार्थी की गोपनीयता को सुनिश्चित करता है। आइए अंतरा के क्या लाभ हैं जानते हैं। जो महिलाएं गर्भ निरोधक गोली नहीं खा सकती हैं, वे भी इस विधि का इस्तेमाल कर सकती हैं। स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए सुरक्षित होता है क्योंकि यह दूध की मात्रा को प्रभावित नहीं करता है। कुछ मामलों में माहवारी में होने वाली ऐंठन को कम करता है। यदि किसी महिला को खून की कमी है तो इससे फायदा ही होता है। गर्भाशय और अंडाशय के कैंसर के जोखिम से बचाता है। अंतरा इंजेक्शन कौन लगवा सकती है? प्रजनन काल की सभी महिलाएं जिन्हें अनचाहे गर्भ से बचने के लिए एक असरदार गर्भ निरोधक उपाय की आवश्यकता हो, अंतरा इंजेक्शन का प्रयोग कर सकती हैं। इसके अलावा एनीमिक महिला, यौन संक्रमण से पीड़ित महिला, नवदंपत्ति, स्तनपान कराने वाली महिला व माहवारी के दौरान अत्यधिक रक्तस्राव वाली महिला भी अंतरा इंजेक्शन लगवा सकती है। यह जानना भी जरूरी है कि किन महिलाओं को अंतरा नहीं दे सकते। अगर महिला गर्भवती है, जिन महिलाओं का ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो 160 बाई हंड्रेड या इससे अधिक, अकारण योनि से रक्तस्राव का इतिहास हो, प्रसव के छह सप्ताह के भीतर स्ट्रोक या मधुमेह की बीमारी हो, स्तन कैंसर हुआ हो, लीवर की बीमारी हो या कोई गंभीर स्वास्थ्य समस्या हो, ऐसी महिलाओं को अंतरा विधि के स्थान पर अन्य साधन जो उनके लिए उपयुक्त हों चुनने की सलाह दें। ध्यान दें कि जिन महिलाओं का ब्लड प्रेशर नियंत्रित है उन्हें अंतरा इंजेक्शन दिया जा सकता है। अंतरा इंजेक्शन कब शुरू कर सकते हैं? अंतर रखने वाली महिलाओं को माहवारी शुरू होने के सात दिन के अंदर दिया जा सकता है।
स्तनपान कराने वाली महिला को प्रसव होने के छह सप्ताह बाद दिया जा सकता है। स्तनपान न कराने वाली महिला को प्रसव होने के तुरंत बाद दिया जा सकता है और जिन महिलाओं का गर्भपात हुआ है, उन्हें गर्भपात होने के बाद तुरंत या सात दिन के अंदर दिया जा सकता है। ध्यान रखें, अंतरा इंजेक्शन की शुरुआत करने से पहले डॉक्टर द्वारा महिला की जांच कराना अत्यंत आवश्यक है। अब बात करते हैं कि महिलाओं को अंतरा इंजेक्शन कहाँ लगाया जाता है। यह डीप intramuscular इंजेक्शन है जो बांह, कूल्हे या जांघ में लगाया जाता है। ध्यान रखें, अंतरा इंजेक्शन लगाने के बाद उस स्थान की सिकाई करना, रगड़ना व मलना नहीं है। अंतरा इंजेक्शन लगने के बाद महिलाओं में कौन से शारीरिक बदलाव हो सकते हैं? असामान्य रक्तस्राव यानी महीने के बीच दाग धब्बे आ सकते हैं। माहवारी के दौरान लंबे समय तक रक्तस्राव हो सकता है या फिर माहवारी न आए। ज़रूरी नहीं है कि ये शारीरिक बदलाव सभी महिलाओं में हों। कुछ महिलाओं में हो सकते हैं और कुछ में कोई शारीरिक बदलाव नहीं भी हो सकते हैं। ध्यान रखें, अंतरा इंजेक्शन का प्रयोग बंद करने के कुछ माह बाद महिला को पहले की तरह माहवारी होने लगती है। अंतरा इंजेक्शन की सीमाएं क्या हैं? एक बार लगा देने पर इसका असर तुरंत बंद नहीं किया जा सकता है। यौन संक्रमण और एड्स से बचाव नहीं करता है। इसको बंद करने के बाद पुनः गर्भ धारण करने में सात से दस महीने लग सकते हैं। कुछ चिकित्सीय स्थितियों या रोगों में इसका इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। इंजेक्शन लगाने से पहले की तैयारी में हम क्या करें? वॉयल की एक्सपायरी डेट चेक करें। माइक्रोक्रिस्टल को घुलने के लिए शीशी को अच्छी तरह से हिलाएं। यदि वायल ठंडा है तो इसे कमरे के तापमान पर लाने के लिए हल्के से हथेलियों के बीच में रगड़ें। सॉल्यूशन निकालते समय यह सुनिश्चित करें कि वॉयल में हवा न गई हो। गर्भ निरोधक इंजेक्शन लगाते समय ध्यान रखें, इंजेक्शन लगाने वाले स्थान को एंटीसेप्टिक से साफ करें। विसंक्रमित सुई इंजेक्शन लगाए जाने वाले स्थान में गहराई से घुसाएं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि निडल वेन में नहीं है, पहले एस्पिरेट करें। सिरिंज की दवा को पूरी तरह से इंजेक्ट करें। इंजेक्शन लगाने के बाद उस जगह की मालिश न करें। अंतरा इंजेक्शन लगाने के बाद महिला को अवश्य बताएं कि इंजेक्शन लगने के बाद उस जगह की मालिश न करें। इंजेक्शन लगने की जगह पर गर्म सिकाई न करें। इंजेक्शन लगवाने के बाद क्लाइंट को स्वास्थ्य केंद्र में पाँच से दस मिनट तक ठहरने के लिए कहें।
अंतरा केयर लाइन से संबंधित मुख्य बातें ध्यान रखें। अंतरा का पहला इंजेक्शन लगवाते ही लाभार्थी को निशुल्क नंबर एक आठ शून्य शून्य एक शून्य तीन तीन शून्य चार चार पर फोन करके अपना नाम पंजीकृत करवाना है, ताकि उन्हें उसके बाद समय समय पर इंजेक्शन संबंधी परामर्श की सुविधा मिलती रहे। पंजीकृत होने के बाद केयर लाइन पर अंतरा संबंधित किसी भी समस्या या जानकारी के लिए महिला कभी भी फोन कर सकती हैं। टोल फ्री नंबर की सुविधा निशुल्क है और वह सुबह आठ बजे से रात नौ बजे तक परामर्श हेतु उपलब्ध है। अभी हमने अंतरा गर्भ निरोधक इंजेक्शन के बारे में मुख्य बातें जानी। अब आपके लिए एक प्रश्न है कि अगर कोई महिला बच्चों में तीन साल का अंतर रखना चाहती है तो उसे कितने इंजेक्शन लगवाने की सलाह देंगे? उसे चार या पांच अंतरा इंजेक्शन लगा सकते हैं, क्योंकि जैसा कि हम जानते हैं कि एक इंजेक्शन तीन महीने तक प्रभावी है तो पांच इंजेक्शन लगने पर वह डेढ़ साल तक गर्भ ठहरने से बचेगी। साथ ही आखिरी इंजेक्शन लगने के बाद प्रजनन क्षमता को वापस आने में सात से दस महीने लगते हैं और गर्भावस्था नौ महीने की होती है। इस तरह से लगभग तीन साल का अंतर हो सकता है।